Hello everyone, welcome to Zorawar classes. और इस वीडियो कोर्स में आपकी ये वीडियो रहेगी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पर, और इसमें जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा इश्यूज इन डेवलपमेंट, यानी कि विकास के मुद्दे कौन-कौन से हैं। देखिए, डेवलपमेंट अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर बहुत सारी चीज़ें हम करा ही रहे हैं, लेकिन जो विकास के मुद्दे हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको समझने कि कौन-कौन से ऐसे इश्यूज हैं जो डेवलपमेंट को लेकर हमारे दिमाग में चलते हैं। ठीक है, जो थ्योरिस्ट होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं या एजुकेशनिस्ट होते हैं, वो सब क्या सोचते हैं डेवलपमेंट के बारे में कि डेवलपमेंट में ये ये इशू होता है, तो उन्हीं इश्यूज को आज हम पढ़ेंगे। अगर हम मेन इश्यूज की बात करें डेवलपमेंट में, तो हमारी स्क्रीन पर जो आपको दिख रहे हैं ये चार मुद्दे ऐसे हैं जो हमेशा डेवलपमेंट में छाए रहते हैं। यानी कि अगर हम डेवलपमेंट को पढ़ते हैं तो इन चार मुद्दों को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये चार मुद्दे हैं नेचर वर्सेस नर्चर, यानी कि प्रकृति बनाम पालन पोषण, continuity versus discontinuity, that means निरंतरता बनाम अलगाव, एक्टिविटी वर्सेस पैसिविटी, यानी कि सक्रियता बनाम निष्क्रियता, या फिर यूनिवर्सैलिटी वर्सेस कॉन्टेक्स्ट स्पेसिफिक, यानी कि सार्वभौमिकता बनाम संदर्भ विशिष्ट। तो ये चार मुद्दे हैं, first, second, third and fourth, और इन्हीं चारों मुद्दों को जो है हम आज के वीडियो में पढ़ेंगे। मैं, आ, मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों ने शायद पहले भी इसको पढ़ा होगा, लेकिन थोड़ा सा डिटेल में आप पढ़ लेंगे तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी और आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो आप उसको नहीं छोड़ेंगे। सबसे पहला मुद्दा जो है वो है नेचर वर्सेस नर्चर का, यानी कि हम नेचर की बात करें तो हम प्रकृति की बात करते हैं और नर्चर की हम बात करें तो हमारा लालन पालन कैसे हुआ है, जैसे कि हमारा पालन पोषण किस तरह से हुआ है, तो वो हमारा नर्चर का पार्ट होता है। लेकिन मुद्दा ये है कि क्या विकास नेचर और नर्चर दोनों पर निर्भर करता है, या केवल नर्चर पर निर्भर करता है, या सिर्फ नेचर पर निर्भर करता है, या फिर इन दोनों का मिश्रण है, या इसका ज़्यादा रोल है या इसका ज़्यादा रोल है। मतलब इस तरह की कुछ बातें हैं जो हमेशा उठती रहती हैं। हालांकि इन बातों का एग्जैक्ट आंसर कहीं से नहीं मिलता है, लेकिन जितना भी आज तक के साइकोलॉजिस्ट या थ्योरिस्ट हुए हैं, जिन्होंने जितना भी इसके बारे में हमें स्टडीज़ बताई हैं कि ये ये परिणाम रहे हैं, तो उसके आधार पर हम कुछ इनके बारे में बोल सकते हैं और वही चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। देखिए, पहले समझते हैं कि नेचर होता क्या है। नेचर का मतलब होता है प्रकृति से जो आपको मिल रहा है, यानी कि what comes to the child through a heredity, यानी कि बच्चे को जो है हेरिडिटी से जो मिल रहा है। आप सभी को पता है कि हमारे माता-पिता के द्वारा हमारे अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें विकसित होती हैं जो और किसी में और किसी के द्वारा हमारे अंदर नहीं आ सकती हैं। जैसे अगर हम कहें आईज, अगर आंखों के रंग की बात करें, अगर किसी की आंखें नीली हैं, जैसे ये मोस्टली लोगों की आंखें आप सभी को पता है कि काली होती है, हल्की ब्राउन होती हैं, ठीक है, लेकिन अगर नीला रंग है आंखों का या फिर आंखों का हरा रंग है, तो यानी कि ये हमारे जीन्स का फैक्टर है एक तरह से, ये हमें मिला है अपनी जनरेशन से, अपने माता पिता से भी मिल सकता है, या फिर कुछ ऐसे जीन हमारे अंदर ट्रांसफर हो जाते हैं जो हमारे किसी बुजुर्ग, बड़े बुजुर्ग के रहे हैं, जैसे हमारे दादा हो सकते हैं, परदादा हो सकते हैं, परदादी हो सकते हैं, परदादी या परनानी जो भी हो सकते हैं, ठीक है। किसी की अगर उस तरह की आंखें रही होंगी तो वो जीन जो है generation to generation pass on होता रहता है और उसी की वजह से जो है हमें इस तरह की आईज मिली है। इसी तरह से किसी के बालों का एक होता है ना, किसी के करली बाल होते हैं, किसी के स्ट्रेट बाल होते हैं, तो ये सब भी हमें किससे मिलता है, हेरिडिटी के थ्रू मिलता है, यानी कि अनुवांशिकता से मिलता है। तो जो भी चाइल्ड को मिलता है हेरिडिटी से, वो आपका नेचर का पार्ट बन जाता है। अब बहस ये हो जाती है कि हमारी जो पूरा हमारा एक डेवलपमेंट का पूरा जोन होता है, कह सकते हैं कि हम जन्म से लेकर जिंदगी में जो भी कर रहे हैं वो सभी कुछ जो है नेचर पर निर्भर करता है कि सब चीजों में जो है हेरिडिटी का रोल है, ठीक है। तो मुद्दा ये है। अब बात करते हैं नर्चर, यानी कि पालन पोषण, जिसको हम कह सकते हैं जो हमें एनवायरनमेंट से मिलता है कि बच्चे ने जन्म तो ले लिया है, ठीक है, जो हेरिडिटी फैक्टर्स बच्चे के अंदर आ गए हैं वो आ गए हैं, लेकिन अब उसके वातावरण का क्या रोल है उसकी डेवलपमेंट में। जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हम ऑल ओवर डेवलपमेंट की बात करते हैं, जिसमें हमारी social development, emotional development, psychological development, cognitive development, moral development सब कुछ आता है। लेकिन इस एनवायरमेंट का क्या रोल होता है हमारी डेवलपमेंट में, ये मुद्दा है इस नेचर वर्सेस नर्चर का। तो मैंने आपको नेचर से रिलेटेड भी मुद्दा बता दिया और नर्चर से भी। तो कुछ साइकोलॉजिस्ट क्या मानते हैं कि भाई नेचर का ही ज्यादा रोल होगा, कुछ मानते होंगे कि भाई नर्चर का ज्यादा रोल होता है, या फिर कुछ मानते होंगे सिर्फ नर्चर का होता है, नेचर का कोई रोल नहीं होता, या फिर कुछ ऐसे भी होंगे जो ये कहेंगे कि सिर्फ नेचर का होता है, नर्चर का कोई रोल नहीं होता है। तो बेसिकली मुद्दा ये है, ठीक है। लेकिन अब इस मुद्दे में जो है कई चीजें हैं, वो चीजें हमें पढ़नी थोड़ी सी जरूरी है। देखिए, अब मैं आपको एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू बता देती हूँ कि इसके बारे में व्यू क्या है। देखिए, जो साइकोलॉजिस्ट हैं या जो एजुकेशनिस्ट जो हैं, उनके पास हमेशा ये डिबेट का मुद्दा रहा कि भाई ये नेचर वर्सेस नर्चर का क्या रोल है। अब जो पीपल हैं, जो लोग हैं, जो कहते हैं कि भाई नेचर का रोल ज्यादा होता है, जो फेवर करते हैं नेचर को, यानी कि प्रकृति को फेवर करते हैं, वो कहते हैं कि सिर्फ nature is responsible for the development, यानी कि only nature is responsible for the development. बच्चे की या इंसान की जो भी डेवलपमेंट होती है उसमें केवल नेचर का रोल होता है, प्रकृति का रोल होता है, जो उसको हेरिडिटी से मिला है। जबकि दूसरी तरफ लोग क्या कहते हैं, जो फेवर में है नर्चर के, वो कहते हैं कि नहीं, प्रकृति का रोल नहीं है, that the development of an individual depends on the environment, जो डेवलपमेंट है वो एनवायरमेंट पर डिपेंड होती है। लेकिन इन दोनों ही व्यूज को अगर हम ध्यान से देखें तो दोनों अपने आप में अपने आप को कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। इन दोनों का जो मिश्रण है, अगर हम नेचर को लेंगे और अगर हम नर्चर को लेंगे, तो दोनों का मिश्रण ही हमें समझ में आएगा जो डेवलपमेंट में रोल निभाता है। तो देखिए, यह मुद्दा हमेशा इनके लिए बहस का मुद्दा रहा है। But if we analyse the development of the individual, लेकिन जितनी भी रिसर्च हुई है, जितनी भी स्टडी हुई है, उनके आधार पर अगर हम देखें तो हम ये कह सकते हैं कि ये प्रोडक्ट है दोनों का, नेचर का भी और नर्चर का भी, यानी कि दोनों का ही रोल होता है इसमें। हम ये नहीं कह सकते कि भाई हर इंसान में सिक्सटी फोर्टी का रेशियो होगा, यानी कि सिक्सटी परसेंट नेचर होगा और फोर्टी परसेंट नर्चर होगा। वो डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, हर व्यक्ति पर डिपेंड करता है कि उसकी डेवलपमेंट किस तरीके से हो रही है, या फिर उसकी डेवलपमेंट में कितना हेरिडिटी का रोल है, कितना उसको कंड्यूसिव एनवायरनमेंट मिला है। तो ये दोनों ही बातों पर निर्भर करता है। तो हम पहले से ये नहीं कह सकते कि नहीं इसके अंदर पहले से ही हमने बच्चे ने जन्म ले लिया और हम ये कहेंगे कि नहीं भाई अब इसमें फिफ्टी एनवायरनमेंट का रोल होगा, फिफ्टी हेरिडिटी का रोल होगा, ठीक है। तो हम ऐसे नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, वो हर पर्सन टू पर्सन जो है डिफर करेगा। देखिए सपोज मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, दो ट्विंस थे, ठीक है, दो ट्विंस थे, लेकिन उनकी मदर की डेथ हो गई। अब मदर की डेथ होने के बाद एक को तो भेज दिया अपने मामा के पास, ठीक है, एक को मामा के पास भेज दिया और एक को भेज दिया बुआ के पास, ठीक है, एक को मामा के पास भेज दिया, एक को बुआ के पास भेज दिया। अब जो बुआ का घर का माहौल था वो थोड़ा सा बड़ा ही आ, मतलब अजीब था कि वहां पर झगड़े ज्यादा होते थे या जो भी था। तो बच्चे की जो फिजिकल अपीयरेंस वगैरह तो ठीक है, जैसी होगी सो होगी, वो तो हेरिडिटी पर डिपेंड है, लेकिन इस बच्चे ने भी बहुत ही एग्रेसिव नेचर अपना लिया और एक तरह से एग्रेसिव हो गया, वो भी उनकी तरह ही अब्यूजिव लैंग्वेज यूज करने लगा, जो भी था। लेकिन जो मामा के पास बच्चा गया था, इसको ऐसा एनवायरमेंट दिया गया, बहुत ही वार्म एनवायरमेंट, जहां पर बहुत ही अच्छी चीजें उसको सिखाई गई और उसको ये सिखाया गया किस तरह से आपको बर्ताव करना है, जो भी है। तो देखा कि 10 साल के बाद जो है इनका फादर इनसे मिलता है, दोनों बच्चों को देखता है कि भाई दोनों बच्चे देखने में तो बिल्कुल ठीक लग रहे हैं, एक जैसे लग रहे हैं, ट्विंस थे, ठीक है, लेकिन जब दोनों बातें कर रहे थे तो उन बातों में उसको नजर आ गया कि दोनों में कितना ज्यादा अंतर है, एक की परवरिश किस तरह से हुई है, दूसरे की परवरिश किस तरह से हुई है। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि भाई सिर्फ नेचर का रोल होता है, वहां पर एनवायरमेंट भी बहुत बड़ा रोल निभाता है, ठीक है। तो हम ये मानकर चल सकते हैं, चलो ये तो सिर्फ एक केस था जिसमें हमने देखा कि एनवायरमेंट बहुत ज्यादा हावी हो गया, एनवायरमेंट की वजह से बच्चे का ये हुआ, ठीक है। लेकिन कई कई बार ऐसे सिचुएशन हो जाती है कि ज्यादा हेरिडिटी रोल निभा सकती है, एनवायरमेंट कम निभाता है, तो दोनों का ही एक मिश्रण हम इसको कह सकते हैं। तो ये था पहला विकास का मुद्दा, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब हम दूसरे मुद्दे की बात करेंगे जो है कॉन्टिन्यूटी वर्सेस डिसकॉन्टिन्यूटी, या फिर हम कह सकते हैं निरंतरता बनाम अलगाव भी कह सकते हैं इसको। देखिए कंटिन्यूटी का मतलब क्या है, जब कोई चीज कंटिन्यूसली चल रही है बिना ब्रेक के, है ना, कोई भी कुछ भी ब्रेक नहीं है, आराम से स्मूथ प्रोसेसिंग चल रही है, उसको हम कंटिन्यूटी बोलते हैं। निरंतर है कोई चीज, उसमें कोई ब्रेकेज नहीं है। तो जो कंटिन्यूटी के थ्योरिस्ट हैं वो सजेस्ट करते हैं कि भाई एक इंडिविजुअल की डेवलपमेंट जो होती है वो स्मूथ होती है और ग्रेजुअल होती है, ठीक है। स्मूथ का मतलब बहुत ही आराम से चलेगी, उसमें कोई रुकावट नहीं होगी, ग्रेजुअल होगी, आराम आराम से धीरे धीरे बढ़ती रहेगी। It is not stage specific. देखिए कंटिन्यूटी जो कंटिन्यूटी के जितने भी मानने वाले हैं, इसमें सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ वाइगोत्स्की, जिनके बारे में आप पढ़, आप हमारे कोर्स में भी पढ़ चुके होंगे और आपको, आपने खुद भी कहीं से पढ़ा होगा वाइगोत्स्की के बारे में। इन्होंने कोई भी स्टेजेस नहीं दी थी। जब इन्होंने डेवलपमेंट पर काम किया, जितना भी इन्होंने बच्चे की डेवलपमेंट में जितना भी इनकी सोशल कल्चरल थ्योरी थी, तो आप देखेंगे कि इनकी थ्योरी में स्टेज नहीं है। अब स्टेज नहीं है तो ये क्या मानते हैं, ये यही मानते हैं कि बच्चे का जो डेवलपमेंट है वो एक स्मूथ और ग्रेजुअल प्रोसेस है। तो यानी कि जो इस कंटिन्यूटी थ्योरी को मानते हैं वो लोग ये मानते हैं कि कोई स्टेज नहीं होती है स्पेसिफिक, किसी स्टेज की पर्टिकुलर कोई ज्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होती है। यानी कि एक मानते हैं कि भाई धीरे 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 बच्चा अपने आप बढ़ता जाएगा, आप उसको स्टेज में डिवाइड मत करो, ठीक है। आप ये मत दिखाओ कि ठीक है इतने से इतने साल का बच्चा इस स्टेज में आएगा, फिर एकदम से इतना हो जाएगा तो फिर दूसरी स्टेज में आ जाएगा। तो इस चीज को ये लोग नहीं मानते हैं। तो ये सिद्धांत मानता है कि विकास की प्रक्रिया जो होती है बिल्कुल क्रमिक होती है, उसमें चरण वगैरह नहीं होते हैं। अब the base for the path of all development stages common, और ये यही मानते हैं कि भाई हर इंडिविजुअल का ऐसा ही रहता है, स्मूथ प्रोसेस रहता है। अगर मैं भी ऐसे डेवलप कर रही हूं तो आप भी ऐसे ही डेवलप करेंगे, स्मूथ प्रोसेस है, कोई ज्यादा रुकावट रुकावट नहीं आती है, आराम से धीरे धीरे वो प्रक्रिया जो है चलती रहती है। तो ये कहते हैं कंटिन्यूटी को मानने वाले। अब डिसकंटिन्यूटी को मानने वाले क्या कहते हैं ये भी हम एक बार देख लेते हैं। तो भाई डिसकंटिन्यूटी मैंने आपको बताया कि कंटिन्यूटी जो है वो स्टेजेस को नहीं मानते, लेकिन जो डिसकंटिन्यूटी वाले हैं ये स्टेज को मानते हैं। यानी कि ये कहते हैं कि विकास के चरण में स्टेजेस होती हैं और उन स्टेजेस से बच्चा गुजर कर जाता है, ठीक है। अब जो चेंज होगा वो एब्रप्ट होगा, सडन होगा, एकदम से अचानक सा हो जाएगा, ठीक है। मतलब पता चल जाता है कि भाई एकदम से आपको बच्चा बड़ा लगने लग गया, एकदम से उसकी बातों में आ, कुछ चेंजेस आपको नजर आने लग गए। During the course of life it is stage specific, ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये स्टेज स्पेसिफिक होता है। Each stage is development of development is unique and characterized by distinct feature. हर एक स्टेज का जो है अपना एक अलग रोल होता है, उसकी अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, ठीक है। अब इसमें हम एग्जाम्पल ले सकते हैं सबसे बड़ा जो है पियाजे का, ठीक है। हम एरिक्सन का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, जिन्होंने भी स्टेजेस दिए, जितने भी थ्योरिस्ट हैं जिन्होंने स्टेजेस दिए हैं, हम उन सबका एग्जाम्पल ले सकते हैं। लेकिन क्योंकि पियाजे को आप सभी जानते होंगे तो पियाजे की स्टेजेस का एग्जाम्पल ले लीजिए। चार स्टेजेस उन्होंने दी है डेवलपमेंट की, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, और हर स्टेज का अपना एक फीचर है, ठीक है। सेंसरी मोटर वाला जो बच्चा होता है वो जो प्री ऑपरेशन में जाता है तो वो कुछ और नई चीजें सीख लेता है। प्री ऑपरेशन वाले बच्चे में कुछ कमियां होती है जो कि कंक्रीट ऑपरेशन में पूरी हो जाती हैं, जो मतलब उन कमियों को वो ओवरकम कर लेते हैं। फिर कंक्रीट ऑपरेशन वाला लॉजिकल थॉट्स तक तो पहुंच जाता है, लेकिन वो कंक्रीट चीजों तक पहुंच पाता है। फिर जैसे ही वो फॉर्मल ऑपरेशन में जाता है उसमें एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप हो जाती है। तो पियाजे कहते हैं कि जब तक आपको एक स्टेज आपने पार नहीं कर ली आप दूसरी स्टेज पर नहीं पहुंच सकते, ठीक है। तो मतलब पियाजे मानते हैं कि जो ये स्टेजेस होती हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, डिस्टिंक्ट फीचर्स होते हैं इनके, और जो चेंज आएगा बच्चे में वो अचानक से हो जाता है। तो this is all about the discontinuity theory.
अब इफ ए चाइल्ड, एक एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा है, if a child is at infancy stage, अगर एक बच्चा जो है इन्फेंसी के स्टेज, स्टेज पर है, शैशवावस्था की स्टेज पर है, ही और she will exhibit the behaviour of, uh, behaviour peculiar to that stage, तो वो उसी स्टेज का बिहेवियर दिखाएगा जो इन्फेंसी का होता है, ठीक है, लेकिन वो कैरेक्टरिस्टिक नहीं होगी अडोलोसेंस की, यानी कि इन्फेंसी वाला बच्चा जो है अडोलोसेंस की कैरेक्टरिस्टिक्स तो नहीं दिखा सकता है, यानी कि हर स्टेज की अपनी कुछ अलग अलग क्षमताएं होती हैं, अपनी अलग अलग कुछ फीचर्स होते हैं जो दूसरे स्टेज में नहीं होते हैं, ठीक है। ये बात करती है डिसकंटिन्यूटी और कंटिन्यूटी की थ्योरी। आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, अब इसको थोड़ा सा ग्राफ के थ्रू समझते हैं, ठीक है। जितने भी डिसकंटिन्यूटी वाले थ्योरिस्ट हैं वो मानते हैं, अ, इस तरह की, ठीक है, स्टेज स्पेसिफिक है, ऐसे जाएगी, ठीक है, जैसे stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, 2 आपने कंप्लीट कर लिया, फटाफट से जंप कर जाएंगे तो सडन होगा वो चेंज, अचानक से होगा। जैसे आप 2 से 3 में पहुंचेंगे तो आप फिर से जंप करना पड़ेगा, आपको सीधे आप ऐसे नहीं चढ़ सकते, आपको जंप करके जाना ही पड़ेगा। लेकिन अगर हम कंटिन्यूटी की बात करें तो यहाँ पे स्मूथ है, कोई जंपिंग नहीं है, आप धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं। तो this is about continuous development and this is about the discontinuous development. Next मुद्दा देखते हैं, तो भाई नेक्स्ट मुद्दा है एक्टिविटी का और पैसिविटी का। एक्टिविटी मतलब जहां पर बच्चा सक्रिय है, बहुत ही एक्टिव रोल निभा रहा है, और पैसिविटी मतलब जहां पर बच्चा अपने आप से कुछ ज्यादा रोल नहीं निभा रहा है, जैसा आप लोग बोल रहे हैं, जैसा कर रहे हैं, उस हिसाब से चल रहा है मामला, ठीक है, वो इतना पैसिव है कि वो ज्यादा उस पर ध्यान नहीं दे रहा चीजों पर। तो देखिए एक्टिव वाला जो मुद्दा है इसमें क्या होता है कि इसमें इंडिविजुअल जो होता है बहुत ही एक्टिव होता है डेवलपमेंट प्रोसेस में, वो अपने आप अपना पूरा पाथवे चुनता है कि भाई वो किस तरह से डेवलप करेगा। ही और she doesn't accept what is coming naturally, और वो नहीं एक्सेप्ट करना जो भी उसकी तरफ आ रहा है, नेचुरल वे में आ रहा है, वो उस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। अब बात क्या हुई है, देखिए जो एक्टिविटी को मानते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मानते हैं कि नहीं भी हर बच्चा जो है एक्टिव होता है, उसका अपना एक तरीका होता है डेवलपमेंट का, मतलब किस तरह से वो डेवलप करेगा वो चूज करता है, है ना, और जो भी उसके पास आ रहा है ऐसे ही आ रहा है, वो ऐसे ही नहीं लेगा उस चीज को, वो उसको सोचेगा परखेगा, उसके बाद ही वो उसमें आगे बढ़ेगा। तो this is all about the active child. अब पैसिविटी वाले क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि नहीं भाई इंडिविजुअल जो है ना एक्सेप्ट करता है जो भी आ रहा है उसके पाथवे ऑफ डेवलपमेंट में, ठीक है भाई, ठीक है जो भी आ रहा है ठीक है एक्सेप्ट करेंगे। तो ये पैसिव जो लोग हैं, बिहेवियरिस्ट यानी कि व्यवहारवादी जो हैं, वो सारे पैसिविस्ट वाली थ्योरी को ही मानेंगे, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग तो बच्चा जो है एक्सेप्ट कर लेगा। एक चिकना घड़ा है जिस पर आप कुछ भी लिख सकते हैं। जहां पर हम जॉन लॉक की बात करते हैं ना, जॉन लॉक जिन्होंने एक टर्म यूज की थी टेबुला रासा, टेबुला रासा एक टर्म इन्होंने यूज की थी और इसी थ्योरी पर पूरा बिहेवियरिज्म कायम है। और ये मानते हैं कि बच्चे का दिमाग जो है ब्लैंक स्लेट होता है, आप जैसा लिखेंगे जैसा उसको सिखाएंगे वो उतना ही सीख लेगा। So they are passive and accept the change coming naturally, और वो वैसा ही चीजों को एक्सेप्ट करेंगे जैसी चीजें उनकी तरफ आ रहे हैं, ठीक है, आ रही हैं, मतलब ये कहते हैं। तो बेसिकली ये मुद्दा है कि भाई कुछ लोग मानते हैं कि बच्चा बहुत ही एक्टिव होता है और कुछ लोग मानते हैं कि बच्चा जो है बहुत ही पैसिव होता है। अब इसमें जो, अ, आपके कंस्ट्रक्टिविस्ट होते हैं जैसे कि पियाजे हो गए, वाइगोत्स्की हो गए, ये सब इसको मानते हैं, लेकिन जितने भी बिहेवियरिस्ट हैं वो सब पैसिव चाइल्ड की इस थ्योरी को मानते हैं।
नेक्स्ट और आखिरी मुद्दा है हमारा यूनिवर्सैलिटी वर्सेस कंटेक्स्ट स्पेसिफिक। तो भाई जो भी डेवलपमेंट का प्रोसेस है वो पूरा सार्वभौमिक है, हर जगह पर एक जैसा चलता है, या फिर वो संदर्भ विशिष्ट है कि उस पर किसी विशेष कंटेक्स्ट का जो है इफेक्ट पड़ता है और उसकी वजह से डेवलपमेंट में कुछ चेंजेस होते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे यूनिवर्सैलिटी की, यानी कि सार्वभौमिकता की। ये कहते हैं कि जो the path of development is common to all individual, कि जितना जो भी हमारा पाथ होता है, जो भी हमारी प्रक्रिया होती है, जो भी हमारा एक तरह से पथ है जिस पर हम सभी को चलना है विकास का, वो सबके लिए कॉमन होता है, उसमें कोई भी अलग से डिफरेंस नहीं होता है। Every individual passes through sequential pattern of development irrespective of culture, community and society. मतलब कि हर बच्चा जो है एक सीक्वेंस पैटर्न जो होता है डेवलपमेंट का उसको फॉलो करेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो किस कल्चर में बढ़ रहा है आगे, वो किस कम्युनिटी में है या फिर किस सोसाइटी में है। तो यूनिवर्सैलिटी वाले हर चीज़ को कॉमन मानते हैं, यूनिवर्सल मानते हैं। इनके अकॉर्डिंग यही है कि भाई आप किसी भी कल्चर में हो, इट डजेंट मैटर। जैसे पियाजे कहते हैं ना, उतना कल्चर का इफेक्ट वो इतना नहीं मानते थे, लेकिन अगर हम वाइगोत्स्की की बात करें तो वाइगोत्स्की हमेशा ये कहते आए हैं कि नहीं, कल्चर कम्युनिटी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, यानी कि विकास का जो पथ है वो हर एक के लिए एक जैसा नहीं हो सकता है। किसी कल्चर में कोई एक चीज़ बहुत अच्छे से सिखाई जाती है, किसी दूसरी कल्चर में उस चीज़ को दबाया जाता है, तो culture to culture it varies. Okay, तो अभी हमने यूनिवर्सैलिटी के बारे में पढ़ा है, अभी एक बार हम देख लेते हैं कंटेक्स्ट स्पेसिफिक क्या बात कर रहे हैं। देखिए कंटेक्स्ट स्पेसिफिक कह रहे हैं कि डेवलपमेंटल चेंजेस जो होते हैं वो बहुत ही डिफरेंट होते हैं अगर आप कल्चर, कम्युनिटी या सोसाइटीज को देखेंगे या फिर इंडिविजुअल लेवल पर भी देखेंगे। There are individual differences, there are cultural differences in the path of development. यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो विकास की जो चेंजेस की प्रक्रिया होती है वो हर संस्कृत सांस्कृतिक माहौल में या किसी कम्युनिटी समुदाय में वो अलग अलग तरीके से होती है। द वे ऑफ ग्रीटिंग्स, हम किसी को कैसे शुभकामनाएं देते हैं, कहीं पर हम नमस्ते करते हैं, कहीं पर हम हेलो करते हैं, कहीं पर हम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम करते हैं, तो ये ग्रीटिंग का तरीका हो गया। आपकी भाषा किस तरह की है, आपका आर्ट एंड कल्चर किस तरह का है, आप किस तरह के कस्टम्स वहां पर सीखते हैं, कौन से रीति रिवाज आप फॉलो करते हैं, ये सब जो है आपके डेवलपमेंट को इफेक्ट भी करते हैं और साथ ही साथ ये हर जगह पर वेरी करते हैं, यानी कि हर जगह पर इन चीजों की जो धारणाएं होती हैं वो अलग अलग होती हैं और ये आपके कंटेक्स्ट को बताते हैं। ठीक है, ये बताते हैं कि हाँ भाई जो डेवलपमेंट का प्रोसेस है किसी भी इंडिविजुअल का वो कंटेक्स्ट स्पेसिफिक है। So this is all about the developmental process. Okay, तो यानी कि कंटेक्स्ट स्पेसिफिक और यूनिवर्सैलिटी वाले जो लोग होते हैं ये यही मानते हैं। भाई यूनिवर्सैलिटी वाले ये कहेंगे कि नहीं भाई ये सार्वभौमिक प्रक्रिया है, ऐसा कोई खास फर्क नहीं पड़ता है कल्चर का, और कंटेक्स्ट स्पेसिफिक वाले कहेंगे कि नहीं भाई बहुत इफेक्ट पड़ता है। लेकिन देखो अगर हम पूरा जिस्ट देखें, अगर पूरा हम इसको एनालाइज करें तो हम सब समझ जाते हैं कि भाई सार्वभौमिकता तो होती है, एक सीख एक सेट पैटर्न तो चलता है कि भाई सब ग्रीटिंग का तरीका भी सिखाते हैं, भाषा भी सबको सीखनी है, वो ठीक है, लेकिन डिपेंड तो करता ही है हमारे कल्चर पर और हमारे कंटेक्स्ट पर। ठीक है, अब देखो ये सारे तो मैंने आपको मुद्दे बताए हैं। अब इन मुद्दों के बारे में मैं आपको एक जनरल अपना व्यू भी दूंगी और आपसे भी कहूंगी कि आप भी इस चीज पे थोड़ा सा सोचे, जब आपके सामने एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको सारी चीजें एनालाइज करके ही उसका आंसर करना है। अगर हम बात करेंगे नेचर और नर्चर की, तो जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो याद रखना कि नेचर और नर्चर दोनों का ही इंपॉर्टेंट रोल होता है किसी की भी डेवलपमेंट में। अगर बात आती है कंटिन्यूटी और डिसकंटिन्यूटी की, तो इसका आंसर आपको कंटेक्स्ट देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। अगर स्टेज स्पेसिफिक क्वेश्चन की बात आई है तो आप डिसकंटिन्यू को ऑप्ट करेंगे, और जो विदाउट स्टेज वाले थियोरिस्ट हैं अगर उनकी कोई बात आती है तो वो कंटिन्यूटी वाला ऑप्शन आप चूज करेंगे। अगर बिहेवियरिस्ट की कोई बात आती है तो आप पैसिविटी वाला ऑप्शन चूज करेंगे। और अगर बात आती है कंस्ट्रक्टिविस्ट की, जितने भी कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, कॉग्निटिव डेवलपर्स हैं, जैसे कि ब्रूनर हो गए, पियाजे हो गए, वाइगोत्स्की हो गए, सब कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं और ये सभी एक्टिविटी को मानते हैं कि बच्चा बहुत ही एक्टिव होता है। अब universality versus context specific, again अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है इसके ऊपर तो ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे और ये देखेंगे कि वहां पर कल्चर से रिलेटेड बात हुई है, कम्युनिटी से रिलेटेड बात हुई है, मतलब कोई ना कोई सिचुएशन आपके सामने एग्जाम में आएगी। क्वेश्चन इस तरह का आएगा कि आपको एक सिचुएशन दे दी जाएगी और आपको बताना होगा कि इसमें किस संदर्भ में बात हो रही है, तो आपको ध्यान रखना है ये भी। तो गाइज ये थे आपके चार इश्यूज इन डेवलपमेंट और बाकी टॉपिक्स भी आपको समझ में आराम से आएंगे। आई होप कि आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.